शिर्फ राजभर रेजिमेंट बना दे सरकार और चाइना बाडर पर राजभर नौजवानों को खडा कर दे मैं कह रहा हूँ 20 किलोमीटर अंद ख़रेड़ के आजाएंगे हम दोग 20 किलोमीटर इतियास गवा है राजभर समाज का जब इस देश में सारे राजा परास्थ हो गए थे तो एक राजा बहराईज का चक्रवर्त की समराथ राष्ट भी राजभर महलाजा सुहल देव राजभर जी ने देड़ लाख बीदेशी आकरंताओं को गाजर मूली की तरह काटा था सरकार लोग कंत्र हैं लोग कंत्र हैं सिर्फ राजभर रेजमिन बना दे और हम लोग को छूट दे दे हम लोग चाइना बाडर पर चले जाएंगे तावे के साथ के 20 किमेंटर से लिए आपने मुझे सुनने काल में बोलने का उसर दिया इसके लिए मैं आपका बहुत आभार अब्यक्त करता हूं अध्यक जी मैं जिस मुद्दे पर बात करने वाला हूं वो एक बहुत लंबे समय से चल रही मांग है भारतिय सेना में अहिर रेजिमेंट की मांग बहुत लंबे समय से चल रही है अध्यक जी हम सभी जानते हैं कि सेना में अलग-अलग जाती धर्म संप्रदाय और राज्य के योगदान बलिदान को द्यान में रखते हुए उनके सम्मान में उनके मनोबल को बढ़ाने के लिए अलग-लग राज्य, धर्म, संप्रदाय और जाती के नाम पे सेना में रेजिमेंट बना है ये अहिर रेजिमेंट की मांग बिलकुल जायज है और मैं सरकार से ये निवेदन करता हूँ कि सेना में जल्दी से जल्दी अहिर रेजिमेंट का गठन किया जाए क्योंकि अद्यक जी मैं थोड़ी सी और बात बताना चाहता हूँ जिस दिन ये अहिर रेजिमेंट का गठन होगा चाइना की रूह का आप जाएगी अध्यक जी उसका कारण उसका कारण एक सेकेंड में बता देता हूँ अध्यक जी बासट के युद्ध में रेजांगला चोकी पर 124 अहिर जवान तैना थे ठीक है उन्होंने सो दो सो ने इतीन हजार चीनी सहिनिकों को मारा और चाइना ने ये कहा अधिन नहीं है उसकी लेए कर दो